हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? तो आज के इस video में हम पढ़ने वाले हैं CLASS 3 का hindi chapter 3 chand wali amma। तो चलिए पढ़ते हैं और समझते हैं कि ये चाँद वाली अम्मा कैसी हैं और कौन हैं। सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है, तुम शरारत तो करती ही होगी, कौन-कौन सी शरारत करती हो? इन चीज़ों का इस्तेमाल तुम कौन सी शरारत करने के लिए कैसे करोगी? ठीक है, मतलब कह रहा है कि सभी बच्चे शरारत करते हैं, आप भी करते होंगे। आप कौन-कौन से शरारत करते हैं और नीचे जो कुछ चीज़ दिया, दिया गया है, इन चीज़ों का आप इस्तेमाल किस तरह के शरारत करने के लिए प्रयोग करेंगे, इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, तो क्या दिया है? झाड़ू, पंखा, कागज, गुब्बारा। ठीक है, अब हम अपनी कहानी पढ़ते हैं। बहुत समय पहले की बात है, एक बूढ़ी अम्मा थी, बिल्कुल अकेली थी, उसका अपना कोई न था। कह रहा है कि बहुत समय पहले की बात है, एक बूढ़ी अम्मा थी। बूढ़ी अम्मा का मतलब ओल्ड वुमेन। वह अकेली थी, बिल्कुल अकेली थी और उनके घर में कोई भी नहीं था, उनके फैमिली में वो अकेली ही थी। घर का कामकाज उनसे खुद ही करना पड़ता था। सुबह उठकर कुएँ से पानी लाना, खाना बनाना आदि। और अकेली बूढ़ी अम्मा जो थी उनको घर का भी सारा काम करना पड़ता था। सुबह उठकर कुएँ से पानी लाना, खाना बनाना, झाड़ू लगाना, बर्तन धोना, ये सब उन्हें खुद ही करना पड़ता था। उसके साथ एक परेशानी थी। अब देखिए, उस बूढ़ी अम्मा के साथ एक परेशानी भी थी। अब चलिए आगे पढ़ते हैं और देखते हैं उनके साथ क्या परेशानी थी। ठीक है, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ इस फोटो में एक बुढ़ी अम्मा है। अब देखिए, वह रोज सुबह उठकर जब घर में झाड़ू लगाती तब तक तब तक तो सब ठीक रहता, पर जैसे ही वह आंगन में जाती और झाड़ू लगाने के लिए झुकती, तभी आसमान आकर उसकी कमर से टकराता। अब देखिए, बूढ़ी अम्मा जब सारा काम करके आंगन में झाड़ू लगाने जाती थी, तभी आसमान ऊपर से आता था और उनके कमर में टक्कर मारता था। ठीक है, देखिए यहाँ आसमान को एक शरारती बच्चे की तरह दिखाया गया है। अब देखिए, अम्मा उसे घूर के घूर कर देखती तो वह थोड़ा हट जाता। जब अम्मा उसे घूर कर देखती थी तो वह थोड़ा ऊपर हट जाता था। फिर वह जैसे ही दोबारा झुकती, आसमान फिर से अपनी हरकत दोहराता। ठीक है, एक दिन, दो दिन, तीन दिन लगातार यही क्रम चलता रहता। अम्मा झाड़ू लगाए और आसमान उसे तंग करे। हर रोज का यही था, जब अम्मा झाड़ू लगाती थी आसमान उन्हें आकर तंग किया करता था।
एक दिन कुएं पर पानी भरने को लेकर अम्मा का किसी और से झगड़ा हो गया। अब आपको पता है कि पहले जो गांव में कुआं होता था, वेल, गांव में पहले चापाकल या नल नहीं होते थे, सभी लोग कुआं से पानी पीते थे और उसी का पानी हर काम में यूज़ करते थे। तो एक दिन अम्मा जब गई थी कुआं से पानी लाने, उनका किसी और से झगड़ा हो गया था, ठीक है। अम्मा ज़रा गुस्से में थी। वह झाड़ू उठाकर आंगन में गई और जैसे ही झुकी, आसमान ने अपनी आदत के अनुसार उसे फिर छेड़ा। अब आसमान को तो हर रोज़ का आदत था कि वह अम्मा को छेड़ता था और उस दिन भी जब वह गुस्से में थी, आसमान आकर उन्हें छेड़ने लगा। अम्मा ने आओ देखा न ताओ और कसकर एक झाड़ू आसमान को दे मारी। अब अम्मा गुस्से में थी और उनको गुस्सा आ गया जब आसमान आकर उनको फिर से छेड़ा उस दिन भी, और वह क्या की, वो झाड़ू उठाई और आसमान को दे मारी। आसमान झट हट गया, आसमान झट से ऊपर हट गया, पर वह भी अपनी आदत से मजबूर था। अब उसे भी तो रोज़ की आदत थी अम्मा को तंग करना, ऐसे ही कैसे मान जाता। दूसरी बार फिर अम्मा के झुकते ही टक्कर मारने लगा और फिर जैसे अम्मा झुकी झाड़ू लगाने के लिए, फिर से वह टक्कर मारने लगा। अम्मा ने फिर पूरी ताकत से उस पर वार किया। फिर अम्मा को और भी ज़्यादा गुस्सा आ गया और वह और तेज से और वार की उसके ऊपर, पूरे ताकत से आसमान के ऊपर। यहाँ आप देख सकते हैं। अब देखिए अब क्या होता है। आसमान को शरारत सूझी। अब आसमान को शरारत सूझ रही है। इस बार उसने झाड़ू पकड़ ली। अब वह सोचा, अम्मा तो बार बार मुझे झाड़ू मार रही हैं, इससे अच्छा है कि मैं झाड़ू ही पकड़ लूं। उधर अम्मा भी झाड़ू पकड़े थी, जैसा कि यहाँ आप इस तस्वीर में देख सकते हैं। रस्साकसी शुरू हो गई। अब दोनों के बीच रस्साकसी शुरू हो गई। आसमान अपनी तरफ झाड़ू को खींचता, अम्मा अपनी तरफ खींचती। झाड़ू का ऊपर वाला हिस्सा आसमान पकड़े हुए था तो नीचे वाला अम्मा। अब देखिए झाड़ू का ऊपर वाला हिस्सा जो था वो आसमान पकड़े हुए था और नीचे वाला हिस्सा अम्मा, जैसे जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। दोनों छोड़ने को तैयार नहीं थे। अम्मा चिल्लाई, छोड़ मेरा झाड़ू, मेरे पास एक ही झाड़ू है। अम्मा के पास एक ही झाड़ू था, वह छोड़ देती तो फिर झाड़ू कैसे लगाती, इसलिए अम्मा बोल रही हैं कि मेरा झाड़ू छोड़ दो, मेरे पास एक ही झाड़ू है।
तब भी आसमान ने नहीं छोड़ा और आसमान को तो शरारत करना था, वह कैसे छोड़ सकता था। बूढ़ी अम्मा कब तक रस्सा कसी करती, थक गई। अब बूढ़ी अम्मा जो थी वो थक गई थी। आसमान ने झाड़ू खींचना नहीं छोड़ा। अब वह झाड़ू के साथ ऊपर उठने लगा। उसके साथ साथ झाड़ू पकड़े हुए अम्मा भी ऊपर जाने लगी। अब आसमान क्या किया, झाड़ू पकड़े पकड़े ऊपर उठने लगा और उसके साथ साथ अम्मा भी उठ ऊपर उठने लगी। वह चिल्लाई, अम्मा क्या की चिल्लाई, मुझे नीचे छोड़ दे। अम्मा चिल्ला रही थी, मुझे नीचे छोड़ दे। आसमान ने कहा, अम्मा अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, ले चलूंगा ऊपर, वहीं झाड़ू लगाना। अब उसे तो शरारत सूझ रही थी। वो बोल रहा था, अम्मा अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, तुम्हें ऊपर ले जाऊंगा, तुम वहीं चलकर झाड़ू लगाना। अम्मा अब झाड़ू नहीं छोड़ सकती थी क्योंकि वह बहुत ऊपर पहुंच चुकी थी। अब जैसे जैसे आसमान ऊपर जा रहा था, अम्मा भी ऊपर जा रही थी। अगर वो झाड़ू छोड़ती तो गिर जाती, उनका कमर टूट सकता था, इसलिए वो भी झाड़ू को नहीं छोड़ सकती थी। तभी उसे वहाँ चांद दिख गया और जैसे ही अम्मा ऊपर जा रही थी उनको चांद दिख गया। अब देखिए अम्मा क्या करती हैं। झट अम्मा ने पैर बढ़ाया और चांद पर चढ़ गईं। अम्मा ने झट से पैर बढ़ाया और चांद के ऊपर चढ़ गईं, पर झाड़ू नहीं छोड़ा। अम्मा ने झाड़ू को नहीं छोड़ा। आसमान को फिर शरारत सूझी और फिर आसमान सोचने लगा। उसने सोचा, अम्मा तो चांद पर चढ़ गई हैं, यदि चांद उसकी मदद करेगा तो मैं हार जाऊंगा, इन्हें यहीं रहने दूं। अब आसमान सोच रहा है कि अम्मा तो चांद पर चली गई हैं और चांद उनकी अगर मदद करता है तो मैं तो हार जाऊंगा, इससे अच्छा है अम्मा को यहीं रहने दूं मैं। और क्या करता है आसमान, यहीं सोचकर, ऐसा सोचकर उसने झाड़ू छोड़ दिया और झाड़ू छोड़ दिया आसमान। अम्मा झाड़ू सहित चांद पर रह गई। वह इतनी थक गई थी कि झाड़ू पकड़े पकड़े ही चांद पर बैठ गई। आसमान ऊपर चला गया। उस दिन से आज तक बूढ़ी अम्मा झाड़ू पकड़े चांद पर ही बैठी हैं। बच्चों, तो एक कैसी लगी आपको कहानी? बहुत मज़ेदार कहानी थी और इसके लेखक हैं तारा निगम। तो उम्मीद है ये कहानी आपको अच्छी लगी हो। अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.